हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग? आप सबका स्वागत है मेरे YouTube channel Technoboy Aman और मेरा नाम है अमनदीप। सो, दोस्तों, लास्ट वाली वीडियो में मैंने आपको दिखाया था, ठीक है, इसका इंट्रो करवाया था पंप का और इसकी SPECIFICATIONS क्या है और इसका फ़ायदा क्या है आपके लिए, ठीक है दोस्तों। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा इसको अपने साइकिल पे आप कैसे लगा सकते हो, ठीक है, और आप इसको अपने साइकिल के साथ यूज कैसे कर सकते हो। चलिए दोस्तों, लगाते हैं इसको साइकिल पे। सो, दोस्तों, जैसे कि आपने देखा था, आपको ये माउंट मिलता है। आपके पास दो ऑप्शन होते हैं, या आप अपना बॉटल केज के जो स्क्रूज हैं वो खोलो, ठीक है, और उन स्क्रूज को खोल के ये इधर लगा लो, ठीक है। और अगर आपके पास सिर्फ एक ही जगह है जहां पे आप लगा सकते हो, या आप दोनों जगह बॉटल रखना चाहते हो, तो आपके पास ऑप्शन है, आप इसको फ्रेम पे कहीं पे लगा सकते हो जहां पे आपका मन करता है। तो आइए चलिए इसको लगाते हैं फ्रेम पे। अब मैं इस एग्जाम्पल में, ठीक है, इसको अपसाइड डाउन लगाऊंगा। अब यहाँ से इसको केबल टाई को ऐसे निकाल लूँगा और ये मेरे पास ऊपर ब्रेक वाली केबल है, ब्रेक वाली केबल के नीचे से निकालूंगा। और ऐसे ही अगर आपकी गियर वाली केबल भी है तो उसके नीचे से लग, निकालना, ऐसा ना हो जो केबल है आप उसको दबा दो, ठीक है, फिर ऑपरेट करना वो बंद कर देगी। और सिंपल आपने इसको ऐसे टाइट कर देना है, ठीक है, और ये लग गया। जो एक्स्ट्रा है ये केबल टाई, ठीक है, आप इसको काट सकते हो, कट कर सकते हो। और फिर सीधा है, फिर सिंपल है, आसान है। आपने ये अपना पंप लेना है, ठीक है, पंप लेकर सिंपल आप इसको ऐसे स्टोर कर सकते हो, ठीक है, स्टोर करके यहाँ पे सीधा ही ऐसे लगा दो, ये लग गया। कुछ ऐसा लगेगा ये मेरे साइकिल पे, देख सकते हो आप। और फिर जो साथ में जो वेलक्रो आता है, ठीक है, ये वेलक्रो को लेकर आपने पंप को हाईली सिक्योर कर देना है, ताकि चाहे कुछ भी हो, सिंपल है। जो ये यहाँ पे गैप है, मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है, जो ये यहाँ पे गैप है, ठीक है, ये वाला यहाँ के इसके बीच में से ऐसे निकालनी है, ठीक है, और ऐसे पूरी रोटेट करके पंप के ऊपर इसको ऐसे लगाना है, ऐसे लगा के इसको पंप को सिक्योर कर देना है। अब ये हमारा पंप है जो हाईली सिक्योर हो चुका है। जितना मर्जी अपना साइकिल है वॉलेंटली शेक हो, वॉलेंटली हिले, जितना मर्जी खराब रास्ता है, अब इस वेलक्रो के साथ और इस माउंट के साथ ये पंप नहीं करने वाला। ज़्यादातर क्या होता है, जो सस्ते पंप होते हैं उनका माउंट कुछ ऐसा आता है, ठीक है, उसके साथ कोई प्रोटेक्शन नहीं होती, कोई कुछ नहीं होती। तो आप ऐसा भी अपना वेलक्रो एक बना सकते हो, या अगर ऑनलाइन मिलता है तो वो लेके अपने पंप को सिक्योर कर सकते हो। अगर आपने ये लिया है तो वो साथ में ही आएगा। और इसको जब निकालना है, ठीक है, सिंपल है, इसको वेलक्रो को खोलना है, ये वेलक्रो को खोल के वेलक्रो को बीच में छोड़ दो और पंप को ऐसे बाहर निकाल लो। अब पंप हमारा रेडी है फॉर यूज।
सो, दोस्तों इतना आसान है इसको अपने साइकिल पे लगाना। अगर आपने बॉटल केज की जगह लगाना है तो वो बहुत ही आसान है, सीधे इधर पंप इधर आपने लगाया और इसके अंदर ऐसे आप अपना पंप लगा सकते हो। यहाँ पे कुछ इस तरीके से इस माउंट के साथ यहाँ पे आ जाएगा। ये वेल, ये जो केबल टाई है इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सो, दोस्तों अब हम इस पंप को ट्राई करेंगे, ठीक है। अब इसको आप कैसे यूज़ कर सकते हो हवा भरने के लिए। तो अपना साइकिल तो पंचर नहीं हुआ, ठीक है, कहीं पे बाहर नहीं गए अभी राइड पे, तो हमको खुद ही हवा निकालना पड़ेगा। देखते हैं कितना टाइम लगता है इसमें हवा भरने में। लो बज गई कुकर की सीटी, ये मैंने सारी की सारी हवा निकाल दी। दोस्तों सिंपल है, पंप आपने बाहर निकाल लिया, ठीक है। जो इसका ये हेड है, ठीक है, हैंडल है, इसको ऐसे खोलना आपने, ठीक है। खोल के पहले इसको क्लिप को निकाल लो, ऐसे क्लिप को निकाल के, ठीक है, आपने सीधा इसको नीचे रखना है। सीधा आपने इसको ऐसे नीचे रख लिया और जो आपका नोज़ल है, ठीक है, नोज़ल को नीचे कर दो। यूजुअली क्या होगा, जब आपका ये पंचर होगा व्हील, आपने व्हील ज़मीन पे लटाया होगा, ठीक है, ये साइकिल पे ऐसे नहीं लगा होगा। तो दोस्तों सिंपल है, इसको ऐसे लगाना है, ठीक है, फिर बाद में ऐसे खोलना है। ये इतना इजी है, ठीक है। अब मैं इसको लगाऊंगा, पंप को लगाने के बाद पूरा अंदर तक लगा देना है और इसको ऐसे खोल दिया, ठीक है। अब खोलने के बाद क्या है, इसको सीधे ही ऐसे मैंने पंप करना है। अब मैं इसमें, आप देख सकते हो कितनी आसानी से हवा भर रहा हूं। और यहाँ पे छोटा सा गेज है, वो गेज से आप चेक कर सकते हो इसमें कितनी हवा भरी जा रही है। बहुत फास्ट है दोस्तों, आप ऐसे दो हाथ भी लगा सकते हो, दो हाथ से आराम से हवा भर सकते हो। वाह, इतनी हवा मैंने भर दी है, ठीक है, आराम से अब घर पहुंच सकता हूं, कोई दिक्कत नहीं होगी। आज ये मैं आपको एक बारी चेक करवाता हूं इसमें अभी कितना प्रेशर हुआ है। ये देखिए दोस्तों, मैंने लगभग 65 PSI इतने टाइम में भर भी दी है, यानी जितना टाइम लगा है उससे लगभग थोड़ा सा डबल और टाइम लगाऊंगा और आराम से 100 तक मैं पहुंचा सकता हूं। दोबारा से मैं इसको ऐसे कर लूंगा। अब आपको दोस्तों ऐसा नहीं करना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि आपने जो पंचर के बाद है अपना व्हील है, व्हील आपने नीचे रखा होगा आराम से। ये देखिए दोस्तों 100 के पास पहुंच चुका है, बहुत ही फास्ट पंप है, बहुत ही बढ़िया है। तो दोस्तों इतना आसान है इसमें हवा भरना, ठीक है। अब जब आपने हवा भर ली है तो सीधा आपने इसको लीवर को ऐसे अंदर की तरफ पुश करना है, नीचे की तरफ, और इसको निकाल लेना है। और आपने देखा कितनी ही आसानी से, मेरे को ज़्यादा दम नहीं लगाना पड़ा, ज़्यादा टाइम नहीं लगा, आराम से मैंने 100 तक की हवा भर दी है। और जो पंप है, पंप भी ज़्यादा गर्म नहीं हुआ है, नॉर्मल सा ही गर्म हुआ है। और दोस्तों जो इसका मेन हैंडल है ना, मैंने देखा है आज तक जो पंप में ये वाला हैंडल आता है वो उन्होंने ऐसा दिया होता है यहाँ से टूट जाता है, बट ये वाला देखने में बहुत ज़्यादा स्टडी लग रहा है और मेन है भी ये बड़ा है, बड़े होने की वजह से आप इस पर पकड़ बड़े आराम से बना सकते हो, ठीक है। और ऐसी आप इसमें ये पकड़ देख रहे हो, नहीं तो नॉर्मल क्या होता है, ऐसा वाला होता है या सिंपली आप ऐसे ही कर सकते हो, ये इधर एक्स्ट्रा नहीं दिया होता है, उसकी वजह से इसकी जो पकड़ है, पकड़ बहुत ही शानदार है। और जो इसका गेज है वो बहुत ही अच्छे तरीके से काम करता है और बहुत ही इजी टू यूज़ है दोस्तों। सो दोस्तों इतना आसान है इस पंप से आपके साइकिल में हवा भरना। तो जैसे कि आपने देखा इस पंप को साइकिल पे लगाना इतना आसान है और इससे हवा भरना भी इतना आसान है। अब ज़रूरी नहीं इस पंप से आप सिर्फ रोड बाइक्स में ही हवा भर सकते हो, इस पंप से आप एमटीबी साइकिल्स में भी हवा भर सकते हो। कोई भी साइकिल हो, कोई भी वॉल्व हो, इससे आराम से आप हवा भर सकते हो। सो दोस्तों कैसा लगा आपको ये मेरा वीडियो, और अगर आपको ये वीडियो बढ़िया लगा है तो दोस्तों लाइक करना मत भूलना और सब्सक्राइब जरूर कर देना चैनल को अगर आप चैनल पे न्यू हो। सो दोस्तों मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी cycling, बाय बाय।